मैं सबसे पहले जरा पांडे जी से पूछ रहा हूं, शहजाद पांडे जी एंड शहजाद पांडे जी, हाँ हाँ नहीं आप आराम से माइक लगा लीजिए, वो सीधा करके कोई कोई बात नहीं, लगा लीजिए। ये जिहाद, वोट से जिहाद कर दो, क्या है पांडे जी? शहजाद ऑल्सो, ये क्या है सर, वोट से जिहाद कर दो?
ये तो दोनों तरफ से चल रहा है, जय श्री राम कर दे और नहीं नहीं, राम के नाम पर और जिहाद, जिहाद क्या है दरअसल?
नहीं, दोनों तरफ से। बीजेपी के कौन से नेता ने कहा वोट से जिहाद कर दो? ये क्या?
जिहाद को समझना पड़ेगा। क्रांति कर दो, ठीक है, उनकी भाषा में है जिहाद, उसको कर दे कि भाई एक तरह से उसको वोटों से अपना जिहाद ले आ दो, बदलाव ला दो, क्रांति कर दो।
अच्छा, जिहाद क्रांति होती है?
ये उनको डिफेंड करना चाहिए खुद को या उनको एक्सप्लेन करना चाहिए, पर मुझे जहां तक समझ में आता है
नहीं नहीं, जिहाद आप कह रहे हैं क्रांति होती है।
जिहाद क्या होता है आप एक्सप्लेन करिए।
नहीं नहीं, आप बताइए, वोट से जिहाद कर दो क्या मतलब है?
जे, जिहाद जिहाद का मतलब एक बदलाव, एक तरह से उसको चेंजेस, एक तरह का आंदोलन, एक तरह का आंदोलन।
हाँ तो वोट से शहजाद शहजाद शहजाद, I don't want this, I want window Sharma.
आप बेटर बता
Pandey ji की मैंने बात सुना और मुझे लगता है आज पता है पाकिस्तान में हाफिज सईद और अजमल के हैंडलर्स बोल रहे होंगे, देखिए भारत ने तो हमें क्लीन चिट दे दी। Omkareshwar Pandey जी कह रहे हैं जिहाद तो एक क्रांति होती है, तो मतलब ओसामा बिन लादेन क्रांति ला रहे थे, हाफिज सईद क्रांति ला रहे थे, लश्कर तैयबा क्रांति ला रहा है, हमला जो पार्लियामेंट पे वो क्रांति है, छब्बीस ग्यारह क्रांति है, पुलवामा अटैक क्रांति है। ये मतलब हम किस तर्क पर चले जाते हैं एक वोट बैंक की राजनीति को डिफेंड करने के लिए? तो फिर लव जिहाद से कहा इतनी प्रॉब्लम है? लव जिहाद जब शब्द बोला जाता है तो उसको भी स्वीकारो, उसको बोलो अच्छा शब्द है ये। लव जिहाद क्यों आप विरोध करते हैं? आज मुद्दा क्या है देखिए, आज लूट झूठ और फूट के ऊपर आ चुकी है इंडिया अलायंस। लूट तो पहले से किया है, जवाब देने को है नहीं। जो प्रधानमंत्री मोदी का मिशन और विजन है कि दसवें से तीसरे स्थान पर आ गए, पच्चीस करोड़ लोगों को गरीबी से निकाला, अस्सी करोड़ लोगों को राशन दे दिया, दुगनी की प्रति व्यक्ति की आय, ये सारी चीजों पे कोई जवाब नहीं है। तो झूठे वीडियो पे आ जाओ कि अमित शाह जी ने बोला है कि आरक्षण खत्म कर देंगे। असलियत में आरक्षण कौन खत्म कर रहा है? ये लोग खत्म कर रहे हैं जो ओबीसी एससी एसटी का अधिकार मारकर मुसलमानों को देना चाह रहे हैं वोट बैंक को खुश करने के लिए, कर्नाटका से लेकर आंध्र तक। और आखिरी में फूट, और फूट की राजनीति कैसी है? सनातन समाप्त कर दो, राम मंदिर के पूरे कार्यक्रम को पाखंड बोलना, राम जी का अस्तित्व नहीं, और वोट जिहाद। पहले जिहादियों के साथ, अब जिहाद की बात। मतलब मुस्लिम मैनिफेस्टो तो था ही, और मैनिफेस्टेशन भी मुस्लिम लीग वाला है। आप इसकी कल्पना कीजिए कि छब्बीस ग्यारह के जिहादियों को कौन क्लीन चिट दे रहा था, किसने कहा ये हिंदुओं ने किया? समाजवादी पार्टी का तो लंबा वो चर्च वो है ना कि वो जिहादियों को छोड़ रहे थे तो कोर्ट ने रोका। तो पहले जिहादियों के साथ, अब जिहाद की बात। इलेक्शन कमीशन को इस पर संज्ञान लेना चाहिए।
मैं तो कह रहा हूं हैशटैग होना चाहिए शुभम इस समय, नो वोट जिहाद, नो वोट जिहाद।
मान लीजिए कि कोई
दीपक जी, मैं आपका व्यू पॉइंट जानना चाह रहा हूं, पंकज जी को भी लाइए।
नहीं नहीं, जिहाद को किसी भी हिसाब से क्रांति नहीं समझा जा सकता। ये ये सिंपली एक मजहबी शब्द है और इसका मतलब है आजकल जिस तरह की जिहाद प्रोपगेट की जा रही है, चाहे वो अलकायदा के बारे में हो, चाहे वो लश्कर तैयबा के बारे में हो, चाहे वो जैश ए मोहम्मद के बारे में हो, तो फिर हाफिज सईद भी जिहादी हो गए। जो आ, जो ज़की रहमान लखवी ने छब्बीस ग्यारह में किया, उन्होंने भी जिहाद कर दिया। तो जिहाद को सिर्फ इस दिशा से कहना कि ये कोई क्रांति है और वोट जिहाद, भाई आप वोट के लिए अपील कर सकते हैं, अगर आपको कहना है तो ठीक है, ये कह दीजिए कि भाई भारी संख्या में मेरे मुसलमान भाई भी आए, हिंदू भाई भी आए, वोट कहें, उसको जिहाद नाम देने की जरूरत क्या है?
हाँ।
जिहादी शब्द ही है, ये एक मजहबी शब्द है और एक मजहब विशेष को बांधने के लिए, उनको जोड़ने के लिए इस शब्द का इस्तेमाल किया जाता है, नहीं कहा गया।
नहीं, क्योंकि क्योंकि उसको आइसोलेशन में नहीं कहा गया दीपक जी, वो कहा गया लव वोट से जिहाद कर दो, और वोट से जिहाद के बाद बोला अगर कोई मुसलमान आपका तो हुक्का पानी बंद बंद करने में लगे शहजाद, वो कह रहे हैं अगर कोई मुसलमान वोट तो छोड़ो, किसी बीजेपी लीडर की मीटिंग भी कराने में मदद करता है तो उसका हुक्का पानी बंद कर दो, यानी एलियनेट कर दो उसको।
देखिए, यही तो असली चेहरा है, इनकी असहिष्णुता का परिचय है। और इन्होंने सबसे बड़े दंगे मुसलमानों को दिए, मुजफ्फरनगर का दंगा, हाशिमपुरा, मालियाना, मेरठ, जो मुंबई का दंगा हुआ, जलगांव, अहमदाबाद, ये सारे दंगे कांग्रेस के राज में। मेरा केवल एक सवाल है पर आज देखिए, एक तरफ तो मुसलमानों को भी ठग रहे हैं और दूसरी तरफ मुसलमानों के नाम पर S C, S T, OBC समाज को ठग रहे हैं। सर एक वरिष्ठ पत्रकार है, सर हमारे संविधान में धर्म के आधार पर आरक्षण ठीक है? नहीं है। कांग्रेस ने आंध्र से लेकर तेलंगाना से लेकर रंगनाथ मिश्रा में धार्मिक आधार पर मुसलमानों को दिया और वो भी कर्नाटका में तो ओबीसी का कोटा काट कर दिया। अब मुझे बताइए कि दोनों चीजें, धर्म के आधार पर आरक्षण और ओबीसी के कोटे से, एससी के कोटे से काट कर देना, क्या ये अंबेडकर जी के साथ या संविधान के खिलाफ?
पांडे जी,
मैं मैं इसको डिफेंड नहीं करना चाहूँगा कि धर्म के आधार पर दिया जाए अथवा नहीं दिया जाए, क्योंकि जो कानून सम्मत होगा, जो संविधान सम्मत होगा, वही होना चाहिए।
हाँ,
आरक्षण की बात संविधान में आज़ादी के पहले से इसका कॉन्सेप्ट आया, बाद में उसको लिया गया और फिर 1990 में जाके जब मंडल कमीशन आया उसके बाद आरक्षण की बातें आई। तो वो आरक्षण को किस आधार पे दिया जाए, किस आधार पे नहीं दिया जाए, संविधान, भारत का संविधान उसके लिए सक्षम है उसको डिफाइन करने के लिए। और जिन राज्यों में आरक्षण 50% से ज़्यादा मिला है उसका लिटिगेशन ऑलरेडी सुप्रीम कोर्ट में चल रहा है। तो मुझे नहीं लगता कि किस आधार पर मिलना चाहिए, किस धर, धर्म
सर धर्म के आधार पर सही गलत
वन वर्सेस
हम उसको डिफेंड नहीं करते, हम उसको ना तो डिफेंड करते हैं ना ही हम,
गलत है ना सर?
बिग विंडोज
सर गलत है।
बिल्कुल गलत है, बिल्कुल गलत।
हाँ, तो अभी कांग्रेस ने बोला है कि उनकी रिपोर्ट थी मंडल, ये रंगनाथ मिश्रा में कि चौबीस छब्बीस सत्ताईस परसेंट में से छह फीसद मुसलमानों को दे दो, रंगनाथ मिश्रा की कमेटी की रिपोर्ट कर्नाटका में कर दिया।
और रंगनाथ मिश्रा,
तो मैं आज कहना चाहता हूं मेरे दलित भाइयों, अनुसूचित जाति जनजाति ओबीसी के भाइयों, ये इनको गलती से अगर एक वोट भी चला गया ना, ये आपका पूरा आरक्षण छीनकर मुसलमानों को दे देंगे। ये उन्होंने किया है, क्या मैं गलत कह रहा हूं? वरना खंडन करे इसका।
ये समझने की बात है। रत्नाकर त्रिपाठी जी भी जुड़ रहे हैं, मनोज सिंह काका भी जुड़ रहे हैं, पंकज शर्मा जी मैं आपका व्यू पॉइंट जाता हूं। Multi Pankaj ji, I hope आपका ऑडियो बेटर है। पंकज जी
नहीं नहीं, मैं तो आप सब लोगों से जानना चाहता हूं कि इस्लामी संदर्भ में जिहाद शब्द का क्या अर्थ है।
वाह, जिहाद एक्सपर्ट।
सर जाके तालिबान को समझाइए या तालिबान से समझिए सर जिहाद का मतलब क्या होता है।
गैर मुस्लिम समाज में ये शब्द
क्यों वो जब कोई भी आतंकवादी होता है, जब कोई आतंकवादी घटना करते हैं तो क्यों जिहाद कर, क्यों जिहाद का नाम लेते हैं, क्यों हर अलकायदा की और उसके बाद आईसिस की उसमें जिहाद का?
नहीं तो हम कौन सी
सर क्या आप भी समझते हैं, मैं भी समझता हूं, आप भी समझते हैं, मैं भी समझता हूं।
देखिए इसका अब
आपको उसको, आप मुझे, आप उसको कब तक डिफेंड करेंगे? सलमान खुर्शीद से मेरी साथी ने बात की है, मैं बता रहा हूं, सलमान खुर्शीद ने उसको डिफेंड नहीं किया है। सलमान खुर्शीद कह रहे हैं मेरी आज तक इससे बनी नहीं है, मेरी नी से लेकिन मेरी बनी नहीं है, क्योंकि हाँ उन्होंने एक एलिबाई जरूर ढूंढा दीपक जी, उन्होंने कहा कि भाई क्योंकि कांग्रेस ने मेरी सीट सपा को दे दिया तो मैं बैठा था, I am not standing with her. और पंकज जी आप you are hellbent to defend, vote से जिहाद हो रहा और आप डिफेंड कर रहे हैं,
नहीं नहीं, मैं तो डिफेंड नहीं कर रहा हूं।
नहीं, जिहाद को डिफेंड कर रहे हैं,
नहीं नहीं, अपने अपने अपने
और ये क्यों कर रहे हैं जिहाद को डिफेंड, मेरे
जिहाद को डिफेंड कर रहे हैं,
शब्द
समझ से परे है।
कांग्रेस को नहीं।
अपने शब्द मेरे मुंह में मत डालिए।
नहीं तो आपके शब्द आप बोल दीजिए, मैं नहीं डाल रहा हूं सर कहीं।
मैं जिहाद को नहीं, मैं मैं जिहाद को डिफेंड नहीं कर रहा हूं।
तो फिर
अपने शब्द मेरे मुंह में मत डालिए ऐश्वर्य, अपने शब्द मेरे मुंह में मत डालिए। मैं जानता हूं आप ये सब क्यों कर रहे हैं। मैं जिहाद को डिफेंड नहीं कर रहा हूं, मैं ये प्रश्न पूछ रहा हूं, कोई भी इसका जवाब दे सकता हो तो दे दे कि इस्लामी संदर्भ में जिहाद का शाब्दिक अर्थ क्या है।
हाँ हाँ
क्या जिहाद का अर्थ एक अच्छे मकसद के लिए प्रयास करना है या नहीं है? अब आप उसका कोई भी रूढ़ अर्थ बना करके और उस पर मक्खी पे मक्खी मारते रहे और उस परिभाषा को ही दुनिया की सबसे सही परिभाषा माने, वो आपकी मर्जी है। लेकिन जो शब्द है उसको आप जाती रही भावना जैसी, प्रभु मूरत देखी तिल तैसी, तो जिहाद उस अर्थ में उसका शाब्दिक अर्थ क्या है?
पंकज जी बोल रहे हैं, हाँ नहीं नहीं भाव नहीं नहीं आप कह रहे हैं कि जिहाद नहीं, क्या कब तक पंकज जी, कब तक इसी चक्कर में सिपटते जा रहे हैं, वोट से जिहाद करना चाहिए, आप क्या कर रहे हैं?
तो मैं तो पूछ रहा हूं ना, मैं मैं कोई बचाव, मैं किसी का मैं किसी का
मैं इसका एक पर
क्विक इंटरजेक्शन, क्विक इंटरजेक्शन शहजाद
बचाव नहीं कर रहा, मैं पूछ रहा हूं कि आपको जिहाद शब्द से
अभी पंकज जी ने कहा,
काका जी आ रहा हूं, रुकिए,
क्या आपत्ति है?
सुन लिया, पंकज जी ने कहा इस्लामी जो उसमें संदर्भ में इसका क्या तर्जुमा है, वो इस्लामिक स्पीच नहीं थी, वो इलेक्शन स्पीच थी।
आपकी नेता है वो। हाँ हाँ, इलेक्शन स्पीच।
इलेक्शन स्पीच में इस्लामिक शब्दावली इस्तेमाल करना है तो फिर जय श्री राम को मिलिटेंट क्यों बोलते हैं आप? जय श्री राम जो देश देश के व्यक्ति का नारा है, जो हिंदू मुस्लिम नहीं, राम हमारे आदर्श है, बाबर हमारे आदर्श नहीं हो सकते, उसका नारा लगाने पर बोलते हैं ये मिलिटेंट नारा है।
कौन बोलता? कोई नहीं बोलता,
पर जो जिहादी शब्द जिसको सब लोग जानते हैं कि आतंक और शुद्ध आतंक का इसका मतलब है, उसको डिफेंड करने के लिए आज पंकज जी आप कांग्रेस एक्सपर्ट नहीं, आप जिहाद एक्सपर्ट बन के आए हैं।
नहीं, कोई नहीं बोलता, ये आप बोल रहे हैं। जय श्री राम मिलिटेंट नारा है, ये आप बोल रहे हैं, और तो कोई नहीं बोलता।
you are जिहाद एक्सपर्ट. कांग्रेस की पैरवी करते करते जिहाद की पैरवी करनी पड़ रही है, यह पतन हो चुका है।
अरे भाई जय श्री राम।